तो ऐसे केसेस में क्या होता है कि जब कोई भी सेक्टर बुलिश होता है तो उसके जो भी स्टॉक रेजिस्टेंस पर होते हैं तो उसके breakout की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें आज के दिन एक काफ़ी अच्छा breakout दिखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास POWERGRID का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 220 के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया अराउंड 240 के आसपास और अभी जो स्टॉक रेट कर रहा है अराउंड 290 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे और एक यहाँ पर सिंपल सा पोल एंड फ्लैग पैटर्न। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक काइंड ऑफ पैटर्न बना रखा था जिसे हम लोग कहते हैं pole and flag pattern, and आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब हम लोग चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि ये कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन अक्टूबर 2007 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो समवेयर अराउंड 285 के आसपास था, जिसका हमें आज के दिन एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout, that is also known as ATH breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 290 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है two sixty seven rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और in technical terms you can also say that we don't have any reversal zone. तो ऐसे केसेस में स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास हंड्रेड क्वांटिटी है, स्टॉक जो है वो टेन परसेंट का मूव दिखाता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं फाइव क्वांटिटी बुक करूँ या टेन क्वांटिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है NESTLEIND का।
और ये रहा इसका चार्ट, एक ऐसा स्टॉक जिसने अपने इन्वेस्टर्स के लिए काफ़ी अच्छा वेल्थ क्रिएट करके दिया है एंड एक काइंड ऑफ मोनोपोली स्टॉक है। अब बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। तो अगेन एक सिंपल सा पैटर्न, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था, जिसे हम लोग कंसोलिडेशन जोन या बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है बॉक्स पैटर्न और कंसोलिडेशन जोन का breakout. उतना ही नहीं, अगर आप एक यहाँ पर अगर हॉरिजॉन्टल लाइन को अगर ड्रॉ करेंगे तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि ये काइंड ऑफ एक सपोर्ट का लेवल है। That means कि आप यहाँ पर देखेंगे जब प्राइसेस के नीचे थी तो ये जो लाइन था एक काइंड ऑफ रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था, और जब प्राइसेस के ऊपर चली जाती है तो सेम लेवल एक सपोर्ट की तरह एक्ट करने लगता है। तो ये एक काइंड ऑफ सपोर्ट से रिवर्सल भी है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है, पहला बॉक्स पैटर्न का breakout और दूसरा सपोर्ट से रिवर्सल। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 2550 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है 2440 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 2660 का, सेकंड टारगेट है 2750 का, एंड इसके बाद जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ निकल जाएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है आरती इंडस्ट्री का। और ये रहा इसका चार्ट। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 695 के आसपास, और अभी जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है एग्जैक्टली सेम लेवल पर, और उससे कह सकते हैं थोड़ा सा हायर। That means कि आपको यहाँ पर भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of inverted head and shoulder pattern बना रखा था और इस दिन हमें एक breakout देखने को मिला था। बट आप यहाँ पर नोटिस करें कि आज के दिन हमें इस सेम लेवल का एक रीटेस्ट देखने को मिला है। So this is called breakout and this is called retest. तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है breakout and retest. Basically retest में जो एसएल होता है वो छोटा होता है as compare to the breakouts. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 710 रुपीज़ के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है 670 रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 745 का, सेकंड टारगेट है 800 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 855 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है दीपक नाइट्रेट का।
और ये रहा इसका चार्ट। तो जितने भी केमिकल सेक्टर वाले स्टॉक हैं, जैसे कि आरती इंडस्ट्री भी जो था वो केमिकल सेक्टर का ही था और दीपक नाइट्रेट भी उसी सेक्टर का आता है। तो इन सभी में मैं काफ़ी बेहतरीन मूव देखने को मिल रहा है। इवन अगर आप नवीन फ्लोरीन की बात करेंगे तो वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिल रहा है। तो आप इन सभी स्टॉक को अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं, आने वाले दिनों में आपको एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं कि आज हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है। तो यहाँ पर एक सिंपल सा एरिया को हम लोग ड्रॉ करने जा रहे हैं और आपको सिर्फ और सिर्फ इस एरिया पर ही फोकस करना है कि प्राइस यहाँ पर किस तरह से बिहेव करता है। तो जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि जब भी प्राइस डाउन साइड से अप साइड में जाती है तो हमें एक यहीं से रिवर्सल देखने को मिलता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मल्टीपल टाइम्स हमें सेम लेवल से एक रिवर्सल देखने को मिलता है। और आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि अभी जो प्राइस है एग्जैक्टली सेम लेवल पर ट्रेड कर रहा है। आप यहाँ पर भी नोटिस कर सकते हैं, आप यहाँ पर भी नोटिस कर सकते हैं और आप यहाँ पर भी नोटिस करेंगे। अब हम लोग इसको दूसरे तरीके से देखते हैं। देखिए प्राइस जब भी इस लेवल को ब्रेक करता है तो हमें अप साइड में एक बड़ा मूव देखने को मिलता है, जैसा कि आप यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर देख सकते हैं। दैट मीन्स कि प्राइस एक ऐसे लेवल पर खड़ा है जहाँ से हमें एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि जो भी केमिकल सेक्टर है वो काफ़ी बुलिश है, तो ऐसे केसेस में क्या होता है कि जब कोई भी सेक्टर बुलिश होता है तो उसके जो भी स्टॉक रेजिस्टेंस पर होते हैं तो उसके ब्रेकआउट की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। और हम लोग यहाँ पर भी एक ब्रेकआउट ट्रेड के लिए ही प्लान करेंगे। और ये लेवल्स आ रहा है 2375 के ऊपर। अगर प्राइस 2375 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा आज का लो जो कि आ रहा है double two seven five rupees closing basis पर। उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि यहाँ से एक ब्रेकआउट आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ रही है। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 2500 का, सेकेंड टारगेट है 2680 का और जो थर्ड टारगेट है हमारे पास 2930 का। अब आइए देखते हैं इसका लास्ट स्टॉक और ये है HINDPETRO का और ये रहा इसका चार्ट। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 435 रुपीज़ के आसपास और अभी जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है अराउंड 567 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि अराउंड 542 के पास ये जो स्टॉक है एक रेजिस्टेंस फेस करता है, फिर इसको एक ब्रेकआउट देता है एंड आज के दिन सेम लेवल का हमें एक रीटेस्ट देखने को मिल रहा है। So this is called breakout and this is called retest. तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है ब्रेकआउट एंड रीटेस्ट।
अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 570 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है five forty rupees closing basis पर। फर्स्ट टारगेट हमारा होगा 595 का एंड इसके बाद जो है स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई की तरफ निकल जाएगा। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.